नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। अगले साल लोकसभा के चुनाव होने हैं और उससे पहले बिहार में कई ऐसे बड़े नेता हैं जिनको लेकर चर्चाएं होती हैं। आज हम बात करेंगे RCP Singh की। केंद्रीय इस्पात मंत्री रहे, बाद में नीतीश कुमार से संबंध बिगड़ गए, जेडीयू छोड़ दिया, लेकिन RCP Singh को लेकर चर्चा थी कि वो बीजेपी में शामिल होंगे। इस महीने के अंत तक खबर भी चली थी, पता नहीं कहां पर ये मामला अटक गया, पेच फंस गया, या RCP Singh कब जाएंगे, और आगे एक बड़ी हलचल भी RCP Singh को लेकर।
देखिए, मामला अटक गया है, कारण कुछ और है, और जो बड़ी खबर है इसी वीडियो में हम बताएंगे। लेकिन पहले जी RCP Singh को लेकर, और उन्हें कहां से चुनाव लड़ने को ऑफर किया गया है या उन्हें कहां से चुनाव लड़ने को कहा जा रहा है, जब यह दर्शक सुनेंगे तो वे चौंक जाएंगे, क्योंकि दो पहलवानों की बड़ी लड़ाई होगी क्या।
RCP Singh को लेकर,
लेकिन देखिए गाड़ी कहां अटकी है। देखिए, खबर तो ये थी कि 30 अप्रैल के पहले ही RCP Singh को बीजेपी में शामिल करा लिया जाएगा।
कल देखा आपने अजय आलोक भी ज्वाइन कर लिए, उनके ही खेमे के थे।
देखिए, अजय आलोक ने कल जी अजय आलोक ने ज्वाइन किया। अजय आलोक बहुत अच्छे वक्ता हैं, बहुत अच्छे प्रवक्ता हैं, वे बीजेपी के लिए एक विटामिन साबित होंगे। लेकिन कल जिस तरीके से ज्वाइनिंग हुई ना, वो झाम वाली ज्वाइनिंग नहीं थी जिससे बहुत बड़ी हलचल हो जाए। देखिए, रेल मंत्री ने उन्हें ज्वाइन कराया, लेकिन बीजेपी के वैसे नेता जो बिहार को देखते हैं, भूपेंद्र यादव, नित्यानंद राय, ऐसे नेता वहां मौजूद नहीं थे। तो खैर चलिए, अजय आलोक आ गए हैं, वे अपनी पारी की शुरुआत करेंगे। मुझे लगता है कि प्रवक्ता पद की जिम्मेवारी मिलेगी और भी बड़ी जिम्मेवारी मिल सकती है। तो यह तो बात अजय आलोक की रही, लेकिन हम बात कर रहे हैं RCP Singh की, रामचंद्र प्रसाद सिंह की। देखिए, जिन्होंने सीधे तौर पर नीतीश कुमार से दुश्मनी ले रखी है।
जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहते हुए।
हाँ हाँ, और आजकल तो नीतीश कुमार के काम के घंटे गिनते हैं। नीतीश कुमार इफ्तार पार्टी में क्यों गए, इफ्तार पार्टी में जाकर समय क्यों बर्बाद किए, ये साल हाँ भूंजा पार्टी की बातें करते हैं।
भूंजा पार्टी की चर्चा कर दी।
तो देखिए, RCP Singh जाएंगे तो बीजेपी में ही, लेकिन हुआ ऐसा जैसा हमने कहा कि अजय आलोक की ज्वाइनिंग में झाम नहीं हुआ, तो RCP Singh झाम चाहते हैं। देखिए, पहले जो RCP Singh को जिम्मेदारी दी गई नीतीश कुमार को डैमेज करने की या जेडीयू को डैमेज करने की, विधायक टूटे नहीं, विधान पार्षद टूटे नहीं, अब तक सांसद नहीं टूटे हैं। अब चुनाव करीब आएंगे तो टिकटों को लेकर सांसद भले टूटे, और यह तो होता ही है हर चुनाव के वक्त, लेकिन फिर भी RCP Singh का समायोजन बीजेपी में होगा, यह सच है। और 30 अप्रैल के पहले क्यों नहीं हुआ? 30 अप्रैल के पहले इसलिए नहीं हुआ क्योंकि कर्नाटक में और कई प्रदेशों में चुनाव चल रहे हैं, तो हाँ चुनाव है, तो जितनी बीजेपी की ताकतें हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं, अमित शाह हैं, सभी के सभी उधर ही व्यस्त हैं, ठीक है ना।
दस मई को तो कुछ तक चुनाव है।
इसलिए फैसला नहीं हो पा रहा है, तारीख मुकर्रर नहीं हो पा रही है कि वो किस दिन बीजेपी में शामिल कराए जाएं। तो अब ये मसला जो है वो 10 मई तक देखिए, हाँ टल गया है।
हम्म, टल गया है।
और कर्नाटक के नतीजे यदि बीजेपी के पक्ष में आएंगे तो तुरंत भी संभव है और नहीं तो कुछ वक्त भी लग सकता है, क्योंकि वहां जो ओपिनियन पोल आ रहे हैं वो बीजेपी के लिए थोड़ी परेशानी वाले हैं।
जी।
खैर, लेकिन जो इससे बड़ी खबर है, देखिए चर्चा क्या थी कि RCP Singh नीतीश कुमार को नालंदा में ही चुनौती देंगे, गृह जिला में, गृह जिला RCP Singh का भी है।
गृह जिला में।
लेकिन बड़ी खबर यह है कि भाजपा की रणनीति कुछ और है। और नहीं, भाजपा की रणनीति यह है, देखिए RCP Singh भी समझते हैं कि नालंदा की लड़ाई बहुत कठिन है, ठीक है ना।
मतलब किसी बड़े स्तर से लड़ने की हम्म, हम्म,
आ, और आज तो आपने देखा ही कि जो नालंदा के मौजूदा सांसद हैं जेडीयू के कौशलेंद्र कुमार, उन्होंने साफ तौर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को ही नोट दिया कि आपका अपना क्षेत्र है, आपका अपना घर है, आप आकर खुद चुनाव लड़िए, मुझे आपको आगे की पारी सौंपने में गौरवान्वित महसूस करेंगे, ठीक है।
कोई दिक्कत नहीं होगी। आ, आप गौरवान्वित महसूस
लेकिन RCP Singh से देखिए, आपको याद होगा अमित शाह जब नवादा आए तो उन्होंने कहा नीतीश कुमार के लिए नो एंट्री, ललन सिंह के लिए नो एंट्री। तो नीतीश कुमार के बाद उन्होंने ललन सिंह का नाम लिया। ललन सिंह कहां के सांसद हैं?
मुंगेर से,
मुंगेर के सांसद हैं। तो खबर ये आ रही है कि RCP Singh को कहा जा रहा है चलिए मुंगेर और लड़िए ललन सिंह से।
मुंगेर से चुनाव लड़ेंगे लोकसभा का।
मुंगेर से लड़ने के लिए कहा जा रहा है, अब लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे RCP Singh, इतनी हिम्मत करेंगे कि नहीं करेंगे?
ललन सिंह से चुनाव लड़ना है,
नहीं, ललन सिंह से चुनाव लड़ना है। देखिए हमने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि दो बड़े बाहुबलियों को जो मुंगेर से नाता रखते हैं, मोकामा से नाता रखते हैं, जो मोकामा विधानसभा क्षेत्र मुंगेर लोकसभा क्षेत्र के अधीन ही है, उन्हें भी न्योता भेजा गया, लेकिन उन्होंने चुनाव लड़ने से मना कर दिया ललन सिंह के खिलाफ।
सीधा मना कर दिया ललन सिंह के
हाँ देखिए उनकी परेशानी है। तो अब RCP Singh, अब देखिए मुंगेर को भूमिहारों का गढ़ भी कहा जाता है, वहां ललन सिंह पहले बीना देवी चुनाव जीती हैं, जीते हैं।
हम्म, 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 जी।
तो इस बार क्या RCP Singh आएंगे ललन सिंह को टक्कर देने?
ललन सिंह को टक्कर देने चौबीस में, चौबीस में
और देखिए क्या हालात होंगे, क्या परिस्थितियां होंगी, इस बात को भी समझिए।
नहीं, हालांकि कहने वाले तो फिर ये भी कहेंगे ना क्योंकि वहां पर धानुक जाति के वोटर जो है अति पिछड़ा सब है।
धानुक भी हैं, कुर्मी भी हैं, अति पिछड़े भी हैं, लेकिन यह प्रयोग 2014 में आरजेडी ने भी किया था। प्रगति मेहता जो पूर्व पत्रकार हिंदुस्तान मुजफ्फरपुर के संपादक थे, आजकल तो जेडीयू में ही हैं, उन्हें पत्रकारिता जीवन से संन्यास दिलाकर चुनाव मैदान में उतारा गया था, लेकिन वो चुनाव नहीं जीत पाए थे।
जी।
तो देखिए यदि RCP Singh आते हैं तो वहां बिल्कुल नए नए समीकरण बनेंगे, नैरेटिव अलग अलग सेट किए जाएंगे।
नैरेटिव अलग अलग सेट किए जाएंगे और तीखा तो खैर वो बोलते हैं।
और नहीं, यह भी समझने की बात होगी, विजय कुमार सिन्हा जो लालायित हैं, नहीं हम लड़ लें, क्योंकि उन्हें 2024 में केंद्र में संभावनाएं भी दिख रही हैं, क्योंकि वे बिहार विधानसभा के अध्यक्ष रहे, वे अभिनेता विरोधी दल हैं, बिहार सरकार में मंत्री रहे। तो देखिए यदि RCP Singh आते हैं तो क्या बीजेपी के पक्ष में भूमियार मतों की गोलबंदी होगी। बीजेपी के नाम पर भूमियार मत कितने जाएंगे? एक और समझिए, जो आप नैरेटिव की बात कर रहे थे, याद कीजिए RCP Singh की बेटी कौन?
लिपि सिंह।
लिपि सिंह। लिपि सिंह कहां थी? बार की एएसपी थी।
जी।
और जब अनंत सिंह, मोकामा वाले अनंत सिंह, जिनकी पत्नी नीलम देवी,
जिन्हें ललन सिंह भी हरा चुके हैं चुनाव में, इस बार प्रचार प्रसार भी किया, इस बार प्रचार प्रसार किया
हाँ, जिन्हें ललन सिंह ने पार्लियामेंट का चुनाव हराया और विधायक के चुनाव में ललन सिंह प्रचार प्रसार में गए, तो जैसे ही RCP Singh आएंगे तो अनंत सिंह के जेहन में लिपि सिंह का हथौड़ा गूंजेगा कि किस प्रकार से लिपि सिंह ने उनके घर बाढ़ में छापेमारी की थी, क्या कुछ नहीं हुआ, पत्नी को घंटे तक खड़ो रखवाया, एक सैतालीस की बरामदगी हुई, जिसके बारे में अनंत सिंह बार बार कहते हैं कि हाँ मैं वहां रहता ही नहीं था।
जी। छापेमारी की और क्या कुछ नहीं किया, पत्नी को घंटों तक खड़े रखवाया, कि मुझे पता ही नहीं, मैं वहां गया ही नहीं। नदमा गांव है ना,
हाँ लदमा गांव है, देखिए नदमा है लेकिन उसको लदमा कहते हैं। तो ये बड़ा सवाल है और ये बड़ी हलचल है कि RCP Singh को कहा जा रहा है कि आप नालंदा छोड़िए, नालंदा हाँ मुंगेर चलिए और लड़िए ललन सिंह से।
ललन सिंह को टकराए, मुंगेर जाइए।
आपको पता है कि RCP Singh के भी जो दुश्मन है, दुश्मन नंबर एक और दुश्मन नंबर दो, वो नीतीश कुमार और ललन सिंह है।
अध्यक्ष पद छीन के ललन सिंह को ही दिया गया था,
नहीं वो ठीक है, लेकिन ललन सिंह भी चाहेंगे, आपको बता दें कि RCP Singh ही आ जाए चुनाव, हाँ ज्यादा अच्छा रहे, आ ही जाए, क्योंकि फैसला एक बार बारह न्यारा हो ही जाए, ठीक है ना, कि किसकी ताकत कितनी, हाँ सामना सामनी हो जाए।
ज्यादा अच्छा रहेगा। ललन सिंह चाहेंगे क्या ही जाए जी। जी। क्यों तीन तेरह नौ अठारह में व्यस्त रहना है, सामना सामने हो ही जाए, आप भी ताकत लगा लो, मैं भी।
और RCP Singh का प्रदर्शन क्या होगा, RCP Singh बीजेपी में ज्वाइन करेंगे तो कितने लोग ज्वाइन करेंगे उनके साथ, यह देखने की बात होगी।
देखिए कन्हैया सिंह भी है, उनके साथ संघर्ष के दिनों में खड़े रहे हैं।
नहीं, कन्हैया सिंह तो रहे ही हैं और हमने पहले भी कहा था कि क्या RCP Singh सिर्फ अपने टिकट के लिए बीजेपी में शामिल होंगे, क्योंकि जब उन्होंने जेडीयू से इस्तीफा दिया तो ऐसा लग रहा था कि जेडीयू में भूचाल आ जाएगा, कितने सारे विधायक, क्योंकि 2020 में टिकट बांटने वालों में RCP Singh थे, लेकिन एक विधायक जो भी उधर झांक रहे थे उन्हें इधर कर लिया गया।
ले आए
और आप याद कीजिए जो RCP Singh के बिल्कुल खास थे, अभय कुशवाहा, चंदन सिंह जैसे लोग जिनका दिन रात उठना बैठना था, वे भी अब नीतीश कुमार और ललन सिंह के साथ हैं।
जी।
तो पार्टी तो नीतीश कुमार और ललन सिंह ने बचा ली, RCP Singh कुछ नहीं कर पाए। लेकिन अब बात हो रही है 2024 की, 2024 में मुंगेर में क्या ललन सिंह बनाम RCP Singh होगा? हा?
संभावनाएं तो दिख रही हैं,
नहीं, संभावना जो हलचल है, आरसीपी, हाँ, जो RCP Singh तैयार होंगे, क्योंकि ललन सिंह के खिलाफ चुनाव लड़ना है, बड़े बड़े बाहुबली मैदान छोड़ रहे हैं, नहीं मैं जहां हूं वहीं ठीक हूं, ठीक है ना।
जो चर्चा है, वही ठीक हूँ। जब नीलम देवी को हरा दिया, उस, कहा जा रहा था कि काफी लहर है, लहर है, लेकिन अंडर करंट कैसा था? ललन सिंह जीत गए, वो भी लाख वोट से ऊपर की संख्या से।
हाँ वो ठीक है, और 2014 में हार भी गए थे, इस बात को भी याद रखिए।
हम्म।
लेकिन चुनाव में मैं बार बार कहता हूं कि 2024 में चुनाव जो होगा वो किसके नाम पर होगा? क्या नीतीश कुमार प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे विपक्ष से? क्या नीतीश कुमार लीड करेंगे देश के विपक्ष को? या फिर इस बात को भी समझिए कि 22 जनवरी 2024 को राम मंदिर, समझे ना, कपाट खुलने हैं और नरेंद्र मोदी सुपर ब्रांड तो है ही।
राम मंदिर कपाट खुलने हैं, नम-,
तो ललन सिंह भी लड़ाके हैं और RCP Singh को दिखाना है कि वे कागज पर तो लड़ते रहे हैं, संगठन के लिए भी काम करते रहे, लेकिन क्या जमीन पर ललन सिंह से भिड़ पाएंगे?
जमीन पर भी लड़ेंगे,
यह बड़ी बात।
ये बड़ी बात होगी। देखिए ललन सिंह बनाम RCP Singh, अगर ऐसी चुनावी बिसात बिछती है तो इसमें बाजी कौन मारेंगे तो खैर 2024 में देखा जाएगा, लेकिन हाँ लड़ाई तो होनी है।
लड़ाई देखिए, जो हलचल है, जो चर्चा है, जो अफवाह है, हाँ यह तो देखिए अब सवाल पूछे जाएंगे, क्योंकि कहा जा रहा है नालंदा नहीं मुंगेर चलिए मुंगेर, और मुंगेर में वो समीकरण जोड़ा जा रहा है, भूमिहार को घटाकर बाकी सारे समीकरण जोड़े जा रहे हैं कि अच्छा तो हाँ कैलकुलेशन देखिए बीजेपी में ग्राउंड जीरो पर बहुत काम होता है और ललन सिंह भी देखिए ग्राउंड जीरो पर अपने क्षेत्र को छोड़ते नहीं है, लोगों को बैठा के खिलाते हैं और मांस भात खिलाते हैं, मीट भात खिलाते हैं।
अगर ऐसी, अगर ऐसी बात होती है तो लड़ाई तो भी होगी। एक ये भी कैलकुलेशन हो रहा है, कैलकुलेशन हो रहा है और लोगों को बैठा के खिलाते हैं,
हाँ तो इस बात को समझना होगा,
दे समझना होगा। ललन सिंह चुनाव लड़ेंगे ही लड़ेंगे और सामने में क्या RCP Singh चुनाव लड़ेंगे, चर्चा काफी तेज है, शामिल होंगे, मई के महीने में हो जाना चाहिए।
हो जाना चाहिए जैसा लगता है। बीजेपी में शामिल तो होना ही होना है, इसमें कहां कोई शक है, क्योंकि दूसरा रास्ता बचता नहीं है। इस बात की उम्मीद अब रह नहीं गई है कि वो कोई पार्टी बनाने जा रहे हैं, अलग पार्टी।
और वापसी तो संभव है नहीं,
हाँ, अब देखना यह है कि RCP Singh अकेले शामिल होते हैं या अपने साथियों के लिए भी टिकट लेकर आते हैं बीजेपी में।
ये भी देखना होगा, चुनौती होगी।
हाँ
लेकिन ललन सिंह बनाम RCP Singh अगर ऐसा होता है तो फिर रोमांच भरा मुकाबला होगा। ललन सिंह भी चाहेंगे एक बार सामने से आ ही जाए, तैयारी तो रहेगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें, इसके अलावा Twitter हैंडल पर live cities को फॉलो करें। धन्यवाद।
धन्यवाद।